उत्तराखंड में बारिश और बर्फबारी आज भी जारी रहेगी। प्रदेश के ज्यादातर इलाकों में भीषण ठंड पड़ रही है। उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़ के कुछ इलाकों में बारिश और बर्फबारी हो सकती है। वहीं रुद्रप्रयाग, पौड़ी के ऊंचाई वाले इलाके में बर्फ गिरने का अनुमान लगाया जा रहा है। संबंधित जिलों में प्रशासन को अलर्ट पर रखा गया है। वहीं कुछ इलाकों में एवलांच का भी खतरा मंडरा रहा है, जिसे लेकर पुलिस और सुरक्षा बलों को अलर्ट पर रखा गया है। तो मौसम ने यू टर्न ले लिया है। संबंधित जिलों में प्रशासन अलर्ट पर है। बारिश और बर्फबारी का अलर्ट जारी किया गया है। चमोली, पिथौरागढ़ के कुछ इलाकों में बारिश और बर्फबारी हो सकती है। रुद्रप्रयाग, पौड़ी की ऊंचाई वाले इलाके में गिर सकती है बर्फ। तो आज भी बारिश और बर्फबारी का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम ने यू टर्न ले लिया है। संबंधित जिलों में प्रशासन अलर्ट पर है। आपको बता दें, रुद्रप्रयाग, पौड़ी के ऊंचाई वाले इलाकों में भी गिर सकती है बर्फ। एवलांच को लेकर पुलिस और सुरक्षा बल अलर्ट पर है। बारिश और बर्फ खंड में जारी किया गया है। तो आपको बता दें कि उत्तराखंड में फिर से मौसम का कहर नजर आ रहा है। आज भी बारिश और बर्फबारी के आसार बताए जा रहे हैं। उत्तराखंड के कई इलाकों में आज भी बर्फबारी हो सकती है। और इस खबर पे ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता चमोली से सुंदर, सुन, सुरेंद्र रावत हमारे साथ फोन लाइन पे बने हुए हैं। क्या मौसम का हाल है? आज बारिश के साथ बर्फबारी के भी आसार देखे जा रहे हैं, क्या हाल है मौसम का?
जी जिस तरह से मौसम की जो भविष्यवाणी थी वो सटीक साबित हो रही है।
जी।
सोलह और सत्रह को भारी बर्फबारी और बारिश की जो चेतावनी थी उसको देर रात से चमोली में बारिश हुई। हालाँकि अभी बारिश बंद है, लेकिन ऊंचाई वाले क्षेत्रों में जो बद्रीनाथ के साथ साथ जो थराली और घाट ब्लॉक है वो बर्फबारी वाला क्षेत्र है, तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से लोगों की मुश्किलें बढ़ने के आसार हैं, क्योंकि एक सौ तिरपन गाँव ऐसे थे जो बर्फबारी के आगोश में थे और लगातार बर्फबारी और बारिश के होने से उनकी परेशानी बढ़ती जा रही है। वहीं प्रशासन के सामने भी चुनौती बनी हुई है कि इन गाँवों में जो सड़कें बंद हैं उनको खोलने के लिए किस तरह से काम किया जाए।
जी, तो बर्फ से पूरी सड़क जो है वो ढकी नजर आ रही है, तो क्या प्रशासन की तरफ से क्या किए जा रहे हैं ताकि आवाजाही में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, क्या कार्रवाई की जा रही है?
अब प्रशासन की तरफ से अगर बात करें सड़कें खोलने के, क्योंकि जब पहली बर्फबारी हुई तो उस समय एक दर्जन से अधिक सड़कें बंद थी, लेकिन आज बद्रीनाथ को जाने वाली जो सड़क है और जो नीति मलारी को और गोपेश्वर चोपता जो मार्ग है वो बंद है।
जी।
सिर्फ तीन मार्ग बंद है जिन पे जेसीबियां लगी हुई है, लेकिन बर्फबारी लगातार हो रही है, तो इसके चलते कहीं ना कहीं दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
जी सुरेंद्र, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।